नमस्कार, Pradesh Tak में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ रीना। हमारे पौराणिक कथाओं, पुराणों, वेदों आदि धर्म ग्रंथों में गाय का बार बार जिक्र आता है। माना जाता है कि गाय में तैतीस कोटि देवी देवताओं का वास होता है, इसलिए भारत में गाय को गौ माता भी कहते हैं। द्वापर युग में भगवान श्री कृष्ण की अधिकांश बाल लीलाएं गौ माता के साथ ही देखने को मिलती हैं। भगवान श्री कृष्ण अपने बाल सखाओं के साथ जंगल में गाय चराने जाते हैं। सदियों से गाय और इंसानों के बीच अटूट रिश्ता रहा है। एक ऐसा ही गाय और इंसान के बीच ये रिश्ता छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर में एक दुकान मालिक का देखा जा रहा है। इस समय रायपुर में एक गाय चर्चा का विषय बनी हुई है और इस गाय के चर्चा में रहने की वजह कुछ और नहीं, दुकान के मालिक के साथ उसका अटूट रिश्ता है। बता दें कि रायपुर में एक गाय दुकान में आती है, उसके बाद वहां पर बैठती है। फिर उस दुकान का मालिक इस गाय को भगाने के बजाय उसे प्यार करता है। गाय मालिक की गद्दी पर बैठ जाती है। वह एक घंटे तक गद्दी पर ही बैठी रहती है। इस दौरान शोरूम के मालिक गाय को प्यार से दुलारते हैं, उसे सेब खिलाते हैं और लोग भी इस गाय के साथ सेल्फी क्लिक करते हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के दौर में भी भाव, स्वार्थ और संवेदनाओं का महत्व कम नहीं होगा। इसी भाव को साकार कर रहा है छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर का जैन परिवार। गौप्रेम के साथ यह परिवार नवाचार से प्राकृतिक कृषि को नई दिशा देने के साथ स्वस्थ समाज की संकल्पना साकार करने में भी जुटा हुआ है। यह कहानी डाकलिया और चंद्रमणि नाम की एक गाय की है। रायपुर में यह पंडरी कपड़ा मार्केट में एक शोरूम के मालिक पद्म के यहाँ रोजाना एक गाय आती है। गाय मालिक गाय को प्यार से चंद्रमणि कहकर पुकारते हैं। वहीं ये गाय खुद ही शोरूम का दरवाजा खोलकर बड़े ही आराम से अंदर आती है, दुकान मालिक को ढूंढती है और उसके बाद खुद ही गद्दे के ऊपर चढ़कर बैठ जाती है। मालिक इस गाय को बड़े प्यार से सहलाता है, साथ ही उसे यहाँ पर भोजन भी कराता है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक दुकान के मालिक पद्म डाकलिया का कहना है कि साल दो हज़ार सोलह में धनतेरस के दिन ये गाय चंद्रमणि उनकी दुकान के अंदर घुस गई और इस दौरान मेरे वर्कर उसे भगाने लगे, लेकिन मैंने मना कर दिया। मैंने गाय के आगमन को ईश्वर का शुभ संकेत समझा और उसे प्रसाद खिलाया। तब से लेकर अब तक वो हर दिन दोपहर शॉप के अंदर आकर बैठती है। वहीं उनका यह भी कहना है कि कभी-कभी कपड़े खरीदने आए कस्टमर जब ये नज़ारा देखते हैं तो उन्हें आश्चर्य होता है।
कि एक जानवर का इंसान के लिए इतना लगाव कैसे हो सकता है, लेकिन रोजाना चंद्रमणि के आने से लोग उसे पहचानने लगे हैं। वहीं उन्होंने ये भी बताया कि गाय बड़े ही आराम से गद्दे में घंटों बैठे रहती है। कई कस्टमर गाय को इस तरह गद्दे में बैठे देखकर उसके साथ सेल्फी भी लेते हैं। पद्म डाकलिया बीते कई सालों से रोज अपने हाथों से एप्पल खिलाते आ रहे हैं, जिसे देखकर आसपास के व्यापारी इसे एप्पल गाय के नाम से जानते हैं। वे भी इसे एप्पल खिलाते रहते हैं। गाय और शोरूम मालिक के बीच इस प्रेम स्नेह के अटूट रिश्ते की चर्चा पूरे प्रदेश में हो रही है। इस चर्चा को सुनकर लोग रायपुर पहुंच रहे हैं। हर कोई अपनी आंखों से इस प्रेम के रिश्ते को देखना चाहता है, अपने मोबाइल में कैद करना चाहता है। बता दें कि गाय को हर दिन पाँच से छह किलो सेब खिलाते हैं। उसका वजन तीन सौ किलोग्राम है। उनका कहना है कि मां और बेटे के समान उनका संबंध बरकरार है।
देश दुनिया और अपने आसपास की ताज़ा तरीन वीडियो को देखने के लिए Pradesh Tak को लाइक करें, फॉलो करें और YouTube पर सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूलें। साथ ही ऐसी ताज़ा अपडेट जानने के लिए Pradeshtak COM पर विजिट कर सकते हैं।